नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Royal Study में। दोस्तों आज के स्टूडियो में मध्य प्रदेश के ऊर्जा संसाधन के बारे में डिटेल के साथ हम डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड 55 क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए और ये जो क्वेश्चन है टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी लेवल के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इस वीडियो को आपको पूरा तो देखना है, साथ में आपको बेल आइकन को दबाना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि जो भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। साथ ही एमपी का एक साल का पूरा करंट अफेयर मिल जाएगा जो कि आपके एग्जाम के लिए काफ़ी आईएमपी होगा, आगामी जो एग्जाम आ रहे हैं उनके लिए। इसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन पर मिल जाएगी, वहां से जाकर आप इनको देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो है आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, उनको ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक उसकी जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। देखिए पवन ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध जाम गोद रानी क्षेत्र कहाँ है? तो पवन ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध है जाम गोद रानी, इसका नाम है। ये जो क्षेत्र है ये कहाँ पर स्थित है? ये चार ऑप्शन आपको मिले हैं, जल्दी से जाइए कमेंट करके बताइएगा इसका सही जवाब आपका क्या रहेगा। जेल प्रहरी, मध्य प्रदेश पुलिस एसआई, mppsc की बेस्ट टेस्ट सीरीज पर 50% का भी डिस्काउंट चल रहा है। इस ऊपर का अगर आप लाभ उठाना चाह रहे हैं तो आपको यहाँ पर आर ओ आई जे फाइव जीरो ये कूपन कोड मिले हैं, इनको आप यूज कर लीजिएगा, 50% तक का डिस्काउंट आप प्राप्त कर सकते हैं इनकी सहायता से। फाइनली स्टार्ट करते हैं गाइस। पहला क्वेश्चन हमारे निकल कर आ रहा है, एशिया का प्रथम लेजर किरण परमाणु ऊर्जा अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? ये 2014 mppsc का क्वेश्चन है। एशिया का प्रथम लेजर किरण परमाणु ऊर्जा अनुसंधान केंद्र, ये आपको क्लिक करना है। इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका भोपाल रहेगा, यानी आपका भोपाल में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवा ताप विद्युत गृह किस जिले में स्थित है? मालवा ताप विद्युत गृह जो आपका आता है ये खंडवा जिले में आता है। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर रहेगा। राज्य में सर्वाधिक विद्युत का उपभोग किस क्षेत्र में होता है? और सबसे अधिक विद्युत का उपभोग जो होता है मध्य प्रदेश में, ये आपका होता है। इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका रहेगा उद्योग के क्षेत्र में, जो कि आप सभी को आई होप पता होगा। लेजर किरण परमाणु ऊर्जा अनुसंधान संस्था की स्थापना कहाँ की गई? और इसकी जो स्थापना की गई वो की गई है इंदौर में। इंदौर इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा। राज्य में गैस आधारित विद्युत गृह कहाँ स्थापित किया गया? तो राज्य में गैस आधारित विद्युत गृह जो स्थापित किया गया है ये आपका भांडेर में स्थापित किया गया, सी ऑप्शन याद रखिएगा। राज्य में सर्वाधिक पवन चक्कियां कहाँ स्थित है? तो राज्य में सबसे अधिक जो पवन चक्कियां हैं वो आपकी, आपका क्वेश्चन आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इंदौर में है, यानी आपकी पवन चक्कियां इंदौर में हैं। गांधी सागर जल विद्युत केंद्र से लाभ पाने वाले राज्य कौन-कौन से हैं? तो गांधी सागर जो जल विद्युत परियोजना है इसमें जो लाभ होता है वो मध्य प्रदेश और राजस्थान दोनों को होता है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम की स्थापना कब हुई? ये अगर आपसे पूछ रहे हैं तो इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा उन्नीस सौ बयासी, नाइनटीन एटी टू में इसकी स्थापना हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर भूसी आधारित संयंत्र स्थित है? तो ये आपका जो आता है ये आता है आपका ग्वालियर में।
विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया जा रहा है? विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र ही इसका नाम है, ये आपका इटारसी में स्थापित किया जा रहा है। यहाँ पर आपका फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब रहेगा। विंध्याचल वृहद ताप विद्युत परियोजना को किस देश की सहायता से प्रारंभ किया गया? और ये जो प्रारंभ की गई ये पूर्व सोवियत संघ की जो है सहायता से प्रारंभ की गई। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा प्रताप सागर जल विद्युत केंद्र पर निम्नलिखित में से राज्यों में से कहां पर स्थित है? इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर बी यानी राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में उपक्रमों में से कौन सा सबसे बड़ा है? और इन उपक्रम में आपको बताना है कौन सा यहाँ पर बड़ा दे रखा है। तो मध्य प्रदेश विद्युत मंडल यहाँ पर आपका बड़ा है, बी ऑप्शन। चांदनी ताप विद्युत केंद्र कहाँ जो कि इसकी स्थापना कहाँ पर की गई? तो देखिए इस केंद्र की स्थापना कहाँ पर की गई याद रखिएगा, इसका सही जवाब जो आपका रहेगा वो रहेगा खंडवा तेरह उन्नीस सौ तिरपन में। पेंच ताप विद्युत परियोजना किस जिले में? तो पेंच ताप विद्युत जो परियोजना है ये आपकी छिंदवाड़ा में है, डी ऑप्शन इसका सही जवाब आपका रहेगा। संजय गांधी विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो संजय गांधी विद्युत केंद्र जो आपका आता है ये आपका आता है बीर सिंहपुर में, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। मध्य प्रदेश के किस ग्राम को पूर्णतः सौर ऊर्जा पर निर्भर बनाया गया? और ये जो ग्राम है इसका नाम है, यहाँ पर सही, सही जवाब इस क्वेश्चन का रहेगा कस्तूरता, कस्तूरबा ग्राम इंदौर। इंदौर का ये ग्राम है जिसका नाम है कस्तूरबा। मध्य प्रदेश में विद्युत अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? 2012 एमपी पटवारी का क्वेश्चन ये है। विद्युत अनुसंधान केंद्र, इसका सही जवाब आपका भोपाल रहेगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। हाइड्रम्स पंप कहाँ पाए जाते हैं? हाइड्रम पंप जो पाए जाते हैं ये पाए जाते हैं यहाँ पर आपका जो सही जवाब रहेगा वो खरगोन रहेगा, खरगोन में ये पाए जाते हैं। सतपुड़ा ताप विद्युत परियोजना किन दो राज्यों के संयुक्त उद्यम परियोजना है? तो सतपुड़ा ताप विद्युत परियोजना जो है ये आपकी मध्य प्रदेश राजस्थान की है, डी ऑप्शन यहाँ से आपका सही जवाब रहेगा। मध्य प्रदेश व गुजरात की संयुक्त परियोजना निम्नलिखित में से कौन सी है? और मध्य प्रदेश गुजरात की अगर हम बात करें तो ये परियोजना है अमरकंटक ताप विद्युत परियोजना, सी ऑप्शन। बांधव व मांडू ताप विद्युत परियोजना किन दो राज्यों यानी किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो बांधव व मांडू ताप विद्युत परियोजना के बारे में अगर आपसे पूछा है इसका सही जवाब आपका मध्य प्रदेश यानी एमपी और गुजरात रहेगा, फर्स्ट ऑप्शन। किस स्थान पर कोई बड़ा बिजली घर नहीं है? ये आपका डी ऑप्शन कोरबा सही जवाब रहेगा। गांधी सागर बांध पर जल विद्युत केंद्र का निर्माण कब हुआ? गांधी सागर बांध पर जल विद्युत केंद्र का जो निर्माण हुआ वो हुआ है वर्ष 1960 में।
संजय गांधी ताप विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है? तो संजय गांधी ताप विद्युत केंद्र जो स्थित है वो आपके आते हैं उमरिया जिले में। कहाँ पर आते हैं? उमरिया जिला। इसका सही जवाब आपका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा, काफी ज्यादा क्वेश्चन भी पूछा जाता है। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी किसे कहा जाता है? 2014 mppsc का क्वेश्चन है और इसका जो सही जवाब रहेगा वो बेड़न सिंगरौली रहेगा, बी ऑप्शन याद रखिएगा। बरगी परियोजना किस जिले में है? तो बरगी जो परियोजना है ये आपकी है जबलपुर जिले में। भारत सरकार ने ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना कब की और भारत सरकार के द्वारा इसकी स्थापना की गई है कब की गई? वर्ष उन्नीस सौ सत्तर में इसकी स्थापना की गई, बी ऑप्शन इसका सही जवाब रहेगा। मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम विद्युत का उत्पादन कब शुरू हुआ? तो मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम विद्युत का जो उत्पादन शुरू हुआ वो आपका 1905 में हुआ, 1905 में, ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश में विद्युत प्रदाय अधिनियम कब लागू हुआ? तो विद्युत प्रदाय अधिनियम जो लागू हुआ मध्य प्रदेश में ये आपका 10 सितंबर 1948 को हुआ, तो ध्यान रखिएगा इस फैक्ट का भी। अमरकंटक ताप विद्युत गृह किस क्षेत्र में स्थित है? अमरकंटक ताप विद्युत उपग्रह जो स्थित है, जो कि विद्युत गृह जो स्थित है ये आपका आता है सोहागपुर में। सोहागपुर से जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। मध्य प्रदेश विद्युत मंडल की स्थापना कब की गई? मध्य प्रदेश विद्युत मंडल की स्थापना जो की गई वो की गई वर्ष 1950 में। 1950 इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा। मध्य प्रदेश विद्युत मंडल का मुख्यालय कहाँ पर है ये अगर आपसे पूछा जाए तो ये आपका जबलपुर सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किस राज्य ने सर्वप्रथम विद्युत मंडल का गठन किया था? और ये जो राज्य है इसका नाम है मध्य प्रदेश। राज्य का पहला बायोगैस प्लांट कहाँ स्थापित किया गया है? 2014 mppsc का क्वेश्चन है। राज्य का पहला बायोगैस प्लांट स्थापित जो किया जा रहा है ये कहाँ पर किया गया है? ये भोपाल में 1984 में। भांडेर किस प्रकार के विद्युत गृह के लिए प्रसिद्ध है? तो जो भांडेर है आपका ये, ये आपका किसके अंतर्गत आता है? ये आता है गैस आधारित के अंतर्गत। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का भी सही जवाब रहेगा। नेपानगर की कागज मिल को विद्युत की आपूर्ति कौन सा ताप विद्युत केंद्र करता है? नेपानगर में जो आपूर्ति होती है, सप्लाई होती है इलेक्ट, जो कि लाइट की, इलेक्ट्रिक करंट की, तो ये जो होती है कौन सी विद्युत वितरण कंपनी जो है ताप विद्युत गृह करता है। इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका जो रहेगा वो यहाँ पर होने वाला है चांदनी, यानी आपका बी ऑप्शन। निम्न ताप विद्युत केंद्रों में सर्वाधिक उत्पादन क्षमता किस, किसकी है? तो सबसे अधिक जो उत्पादन क्षमता है वो है पेंच की। निम्नलिखित में से कौन तापीय विद्युत गृह केंद्र नहीं है? तो ये जो है आपको क्लिक करना है, जल्दी से क्लिक करिएगा जाकर। यहाँ पर आपका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा यहाँ पर पुनसा विद्युत गृह, टीटोंस विद्युत गृह, यानी आपका 2 और 3, यानी आपका यहाँ पर जो सही जवाब रहेगा वो आपका रहेगा option number C. Gandhi Sagar जल विद्युत केंद्र कहाँ है? तो गांधी सागर जल विद्युत केंद्र जो है ये आपका इंदौर मंदसौर में है, फर्स्ट ऑप्शन।
सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? तो सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र जो है आपका ये जो आता है ये आपका पाथरखेड़ा बैतूल में आता है, सी ऑप्शन याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निकल कर रहा है, मध्य प्रदेश का पहला ताप विद्युत केंद्र कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का पहला ताप विद्युत केंद्र जो है ये है आपका चांदनी। अमरकंटक तापीय विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? 2014 mppsc का क्वेश्चन है। अमरकंटक तापीय विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? और ये जो स्थित है ये आपकी है शहडोल जिले में। निम्नलिखित में से कौन जलीय विद्युत केंद्र नहीं है? तो जलीय विद्युत केंद्र जो नहीं है इसका नाम आपको क्लिक करना है, इसका सही जवाब आपका रहेगा यानी आपका बीना विद्युत केंद्र, पेंच विद्युत गृह, कूट, दोनों आपका सही रहेगा option number C. Next question है आपका, बायोमास से बिजली कहाँ उत्पन्न की जाती है? तो बायोमास से जो बिजली उत्पन्न की जाती है ये बैतूल में की जाती है। बैतूल इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका रहेगा। मध्य प्रदेश के ऊर्जा संबंधित तथ्यों में से असत्य कथन को आपका चुनाव करना है, कौन सा है? तो यहाँ पर आपका सर्वाधिक विद्युत आपूर्ति आपूर्ति अमरकंटक ताप केंद्र से होती है, ये आपका इस क्वेश्चन का सही जवाब है जो कि असत्य है। रिहंद जल विद्युत परियोजना किस स्थान पर निर्मित की गई है? तो रिहंद जल विद्युत परियोजना जो आपकी स्थान पर निर्मित की गई है वो जो स्थान है उसका नाम है आपका पीपरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा से पानी गर्म करने का सबसे बड़ा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? और ये जो स्थापित किया गया भोपाल में किया गया, फर्स्ट ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना निजी क्षेत्र में सौंपी गई है? तो निजी क्षेत्र में जो सौंपी गई परियोजना है उसका नाम है महेश्वर परियोजना। मध्य प्रदेश का पहला पवन ऊर्जा संयंत्र किस स्थान पर लगाया गया? ये आपको क्लिक करना है, इसका सही जवाब आपका क्या रहेगा? वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी जामगोद रानी, जो कि आपका पवन ऊर्जा संयंत्र किस स्थान पर लगाया गया, प्रदेश का पहला ये है, तो याद रखिएगा। निम्न में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना नहीं है? तो संयुक्त परियोजना जो नहीं है मध्य प्रदेश की उसका नाम है इंदिरा सागर ताप विद्युत परियोजना, डी ऑप्शन। मध्य प्रदेश में सोलर फोटो वोल्टिक प्लांट कहाँ लगाया लगाया गया है? तो सोलर फोटोवोल्टिक प्लांट जो लगाया गया है मध्य प्रदेश में, ये लगाया गया है आपका बैतूल, होशंगाबाद और झाबुआ में, यानी आपका डी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा से विद्युत बनाने का संयंत्र सर्वप्रथम कहाँ पर लगाया गया? सौर ऊर्जा से विद्युत बनाने का सर्वप्रथम संयंत्र कहाँ लगाया गया था? ये जो लगाया गया था ये आपका बी में लगाया गया था, यानी आपका इटारसी इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा, ऑप्शन नंबर याद रखिएगा। पवन ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध जामगोदरानी क्षेत्र कहाँ है? तो पवन ऊर्जा के लिए प्रसिद्ध है जामगोदरानी क्षेत्र ये है, इसका सही जवाब आपका रहेगा देवास में।
बायोफ्यूल संयंत्र कहाँ लगाया जाया गया है? तो बायोफ्यूल संयंत्र जो लगाया गया है ये मंडला बांसगढ़ी में लगाया गया है। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का भी सही जवाब रहेगा। संजय गांधी ताप विद्युत तापी विद्युत गृह किस जिले पर आ, किस नदी पर स्थापित किया गया है? तो संजय गांधी तापी विद्युत गृह जो स्थापित किया गया है ये नदी जो है इसका नाम आपको याद रखना है जोहिला नदी। इस क्वेश्चन का सही जवाब आपका रहेगा। फ्रेंड्स यहाँ पर हमने टॉप 55 क्वेश्चन से अधिक डिस्कस किए हैं, इससे रिलेटेड डिटेल भी हमने देखी है, बट देखिए डिटेल जो है वो यहाँ पर हम जो 50 वाली जो सीरीज चल रही है ना टॉप 50 सीरीज एमपी जी की टॉपिक वाइज, उसमें हम ये डिस्कस नहीं करेंगे डिटेल। डिटेल के लिए अलग वीडियो आपको ऑलरेडी दे चुके हैं, उसको अगर देखना चाहे तो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक उसकी दे देंगे। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पर पहली बार विजिट किया है सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जो भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक लीजिए जय भारत।